नमस्कार दोस्तों, health tec चैनल पे आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम आपको zedex cough syrup के बारे में जानकारी देंगे। इस वीडियो में जानेंगे कि इस syrup का इस्तेमाल किन किन समस्याओं में किया जाता है, इसको कैसे इस्तेमाल करना है, इसके डोज के बारे में, इसकी market price, content, side effect, इन सब के बारे में पूरी जानकारी देंगे। तो वीडियो को पूरी देखें ताकि आपको zedex cough syrup के बारे में पूरी तरह से जानकारी मिल सके। तो zedex cough syrup आपको हर एक मेडिकल स्टोर पे बहुत ही आसानी से मिल जाएगा। इसके मार्केट प्राइस की बात करें तो इसकी मार्केट प्राइस एक सौ इकतीस रुपये है और ये सौ एम एल की पैकिंग में आता है। और इसके कंपनी की बात करें तो इसको वोकहार्ट कंपनी के द्वारा बनाया जाता है, जो कि बहुत ही मशहूर कंपनी है और बहुत ही अच्छी कंपनी है। तो आइए जानते हैं इसके फ़ायदे के बारे में, इसका इस्तेमाल किन किन समस्याओं में किया जाता है। तो इसके कंटेंट की बात करें तो इसमें dextromethorphan hydrobromide, chlorpheniramine maleate होता है। इसके प्रत्येक फाइव एम एल में dextromethorphan hydrobromide जो कि दस एम जी होता है और chlorpheniramine maleate जो कि दो एम जी में होता है। तो इस syrup का इस्तेमाल सूखी खांसी की समस्या को ठीक करने के लिए किया जाता है। सूखी खांसी हो, गले में खराश हो, इसके अलावा एलर्जिक प्रॉब्लम हो, जैसे कि आँख से पानी निकल रहा हो, नाक से पानी निकल रहा हो, तो इन सब समस्याओं को ठीक करने के लिए इस syrup का इस्तेमाल किया जाता है। बहुत ही मशहूर syrup है और बहुत ही अच्छा syrup है, इसका रिज़ल्ट बहुत ही बढ़िया है। तो खांसी जो है दो प्रकार की होती है, एक सूखी खांसी और एक गीली खांसी। तो गीली खांसी में बलगम जमा हुआ होता है, तो गीली खांसी में इस syrup का इस्तेमाल नहीं होता है। इस syrup का इस्तेमाल सूखी खांसी की समस्या को ठीक करने के लिए किया जाता है। इस बात का ध्यान रखें कि अगर गीली खांसी हो तो इस syrup का इस्तेमाल न करें। और आइए जान लेते हैं zedex cough syrup के डोज के बारे में। तो इसका जो नॉर्मल डोज है एक एडल्ट व्यक्ति के लिए वो दस एम एल दिन में दो से तीन बार ले सकते हैं। और अगर पाँच साल से ऊपर बच्चे हैं, दस साल के नीचे हैं, तो उसको पाँच एम एल दिन में दो से तीन बार दे सकते हैं। इसको लेने से पहले अपने डॉक्टर से परामर्श ज़रूर ले लें, तभी इसका इस्तेमाल करें, क्योंकि डोज जो है एज और वेट के हिसाब से अलग अलग हो सकता है। तो जितनी मात्रा में डॉक्टर्स कहें उतनी ही मात्रा में इसका इस्तेमाल करें। और आइए जान लेते हैं zedex cough syrup के साइड इफ़ेक्ट के बारे में, इसके क्या क्या साइड इफ़ेक्ट हैं। तो इस syrup के जो साइड इफ़ेक्ट हैं, जैसे कि जी मचलाना, उल्टी होना, दस्त की समस्या, घबराहट होना, आलस आना, नींद आना, ये सब इसके साइड इफ़ेक्ट हैं। और इसके अलावा इसमें मौजूद कंटेंट से अगर किसी को एलर्जी है तो कुछ एलर्जिक प्रॉब्लम भी हो सकते हैं, जैसे कि शरीर में खुजली होना, दाने निकलना। तो ये सब इसके साइड इफ़ेक्ट हैं जो कि किसी किसी को हो सकते हैं, सबको नहीं होते हैं। और कुछ सावधानियों की बात करें तो प्रेग्नेंट वुमेंस को इस syrup का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। और इस syrup को इस्तेमाल करने के बाद किसी किसी को आलस आ सकता है या चक्कर आ सकता है, नींद भी आ सकती है, तो वाहन आज चलाने से बचना चाहिए। तो ये सब सावधानियां हैं जो कि ध्यान देना चाहिए।
ये थी हमारी आज की जानकारी zedex cough syrup के बारे में। आशा करता हूँ कि वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। साथ में बेल आइकन को भी दबा लें ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे और दवाओं के बारे में जानकारी मिलती रहे।